नमस्कार वीवर्स, स्वागत है आप सब का हीमचक्षू ग्लोग्स पर, मैं हूँ एमार भाटिया जैसा कि आप सब जानते हैं, मैं बात करता हूँ अपने देश भारत की, अपने हिमाचल की, अपने चमबा की मेरे हिमचक्षु गलोग्स का उदेशे भी है हिमाचल के कल्चर वा हिमाचल के लोगों की रिस्पेक्ट मैं बात करता हूँ पहाडों की, नदियों की, जर्नों की, जंगलों की, खेतों की, किसानों की, बागवानों की, शहरियों की, गाउवालों की, मिट्टी की, गाये की, भैंस की, भेड्डू की, बकरी की, धार की, दुधार की, फाट की, गोट की, पानी के नाडू की, की रोटी की मदरे की सरसों के साथ की आलो की कचालों की भरमोर की भढ़ियात की चुरा की पांगी की रावी की ब्यास की बगीचे के घास की हंडकों की परात की पीडवली जंगलात की द्यार की तोस की लोकी और करेले की मिंजर के मेले की तरंगडी की दर्या की पहलवानों के दा की, लुंगडी और कस्रोड की, चांजू और नक्रोड की, गरीब की, अमीर की, रांजे की, हीर की, कोर्धूप और शमा की, थोड़ी सिरियस, थोड़ी मजा की, तो आए इस कड़ी में देखते हैं आज का ये वलोग चिली गाओं के एक किसान, शिरी भागमल जी का ये घर, ये हमारे शिव भूमी चंबा के महनत का किसान, जिनके खेतों में अभी जो है, वो मक्की की फसल जो है, वो लग रखी है और ये बहुत ही अच्छी फसल जो है, इनके खेतों में इस बात का परमान है कि हमारे किसान जो है, वो बहुत महनती है ये इन्होंने फ्रास्बीन लगा के रखी है, और काकडी की बेले हैं, क्रेले की बेल और सेव के पेट और ये निम्बू बगएरा जो हैं, इन्होंने लगा के रखे हैं, हमारे किसान, हमारी शान चिली रिमाइन बड़े सिद्ध साथे, बड़े अच्छ माइन हो, चिली गाओं के ये बहुत ही हेल्दी और सेथमन्द मुर्गे असाड़ा चिली बड़ा चैड़ा, खूबसूर्त चिली गाओं के ठीक नीचे है, ये बेरसी बांद और ये चिली गाओं के खेत, मक्की की फसल से लहला आते हुए, हमारा पहाड़ी जो कशेतर है, वो थोड़े घर, थोड़े दूर दूर, लेकिन बहुत ही सुन्दर गाओं, प्राकरतिक छटा के बीच में बसा हुआ चिली गाओं, अपने आप में बेहुद खूबसूर्त बढ़ा अच्छा ग्राण, असरी चिली बढ़ी अच्छा ही, चिली के बाजार में केड़ी एलेक्ट्रोनिक्स और ये महनु भाईजी अपने काउंटर को बैठे गया, हमारा चिली गाओं शांती प्री गाओं है, ये चिली गाओं का एक और द्रिश्च है, चिली के बाजा बाजार का एक द्रिश्च है, ये चिली गाओं का शिम मंदिर, आए इसके बारे में जानते हैं, पंडित्ची से कुछ जानकारी, आज के व्लोग में इतना ही, फिर मिलते हैं किसी नए व्लोग में, तब तक के लिए जैहिंद, जैहिमाचल,